नमस्कार, Bindaas Bhojpuriya देखने वालों का सबका स्वागत है। दोस्तों, shola shabnam 1 आई और वो सुपर डुपर हिट हुई। shola shabnam 1 में खेसारी भाई थे और ये पिक्चर हिट हुई और shola shabnam 2 का आ, टीजर आने वाला है और हमारे साथ निर्देशक स्वदेश जी हैं। आइए इस बारे में थोड़ा जानकारी लेते हैं कि टीजर कब तक आएगा। उसके पहले स्वदेश जी मुझे ये बताइए कि इस फिल्म में क्या कुछ खास है।
सबसे पहले नमस्कार। फिल्म में बहुत कुछ खास है। फिल्म में रोमांस है, कॉमेडी है, फिल्म में एक्शन है, भरपूर एक्शन है। फिल्म में गाने ज़बरदस्त हैं।
जी।
कलवा जी के गाए गाए हुए गाने तीन तीन हैं और हमारी आर्टिस्ट अंजना जी के डांस है, नौटंकी डांस है और दर्शकों को काफ़ी मतलब एक ही फिल्म में बहुत सारी चीज़ें देखने मिलेगी इस फिल्म में।
जी। तो shola shabnam पार्ट 2 के अंदर सब कुछ है जो एक फिल्म को हिट कर देने वाली को चाहिए होती है। सर ये जानना चाहेंगे टीजर कब तक आएगा?
जै अभी जैसे कि मेरी तीन से चार अलग अलग कंपनी से बातचीत फाइनल स्टेज पे चालू है। एक दो कंपनी से फर्स्ट स्टेज पे ही बात चालू है, लेकिन दो तीन कंपनी ऐसा है जो फाइनल स्टेज पे बातचीत चालू है। जैसे हमारा डीलिंग कंप्लीट हो जाता है वैसे ही हम लोग एक हफ्ते या डेढ़ हफ्ते के अंदर हम लोग टीज़र उस कंपनी के साथ में रिलीज़ कर देंगे।
सर टीजर जो होता है कुछ सेकंड का होता है और बहुत बड़ा भार होता है कि कुछ ही सेकंड में पूरी कहानी बयां कर देना वाली होती है। तो सर किस तरह से इसे आप फेस करेंगे?
देखिए, सबसे पहले दर्शकों को बताना मैं चाहता हूँ कि अदर Director या फिर कोई और Director जब भी रहते हैं जो फिल्म से जुड़े हुए रहते हैं, उनके लिए टीज़र काटना, प्रोमो काटना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट टास्क हो जाता है। लेकिन मेरा अगर बैकग्राउंड देखोगे तो मैं बेसिकली एड फिल्म इंडस्ट्री से हूँ, डायरेक्शन का काम करता था और अभी भी करता ही हूँ। तो मेरे लिए पंद्रह सेकंड में चीज़ें प्रस्तुत करने की मेरी आदत है और पंद्रह सेकंड में हम लोग लोगों को लुभा भी लेते हैं और उसका असर भी पड़ता है लोगों पर। इसका एक्सपीरियंस मुझे इसमें टीज़र में बहुत ज़्यादा मिला है और अच्छा मिला है। और हम लोगों को मूवी के कंपेयर में मुझे टीज़र काटने में ज़्यादा मज़ा आया और मैं ज़्यादा बेहतर तरीके से टीज़र काटा हूँ, क्योंकि मेरे पास नॉर्मली एड फिल्म में क्या होता है कि आपके पास फुटेज लिमिटेड रहते हैं।
तो आप हाँ।
अब इस फिल्म में क्या हो गया कि मेरे पास फुटेज बहुत ज़्यादा है, मतलब मेरे पास क्लिप्स बहुत सारे हैं और मुझे मौका मिल गया कि मैं अपनी फिल्म को कितना अच्छा प्रस्तुत कर सकूँ टीज़र के माध्यम से।
तो इसका मतलब यह है कि आपका अनुभव यहाँ काम आया।
बिल्कुल, मेरा अनुभव भी काम आया, मेरे पिताजी का अनुभव भी मेरे साथ, मेरे पापा का आशीर्वाद भी मेरे साथ में रहा और एक इमोशन टच तो है ही ये फिल्म से कहीं ना कहीं, क्योंकि पापा को हम लोग डेडिकेट करने के लिए ये फिल्म बना रहे हैं, तो बहुत सारी चीज़ें इससे जुड़ी हुई है और कुछ और भी चल रहा है, आगे के प्लान्स भी चल रहे हैं, ऐसा है।
सर ये भी जानना चाहेंगे कि सर आपने एड फिल्म डायरेक्ट की है, अब जो है Bhojpuri की फिल्म पूरी की पूरी डायरेक्ट कर रहे हैं, दोनों अलग जोनर है सर, और कितना कुछ डिफिकल्ट होता है सर एड फिल्म और ये जो पूरी Bhojpuri है, क्योंकि ये हिंदी फिल्म तो है नहीं, Bhojpuri film.
देखिए, एड फिल्म की रिकवरी और Bhojpuri film की रिकवरी, इसमें ज़मीन आसमान का अंतर है। एड फिल्म करोड़ों में बनते हैं और पंद्रह सेकंड के लिए आप तीन दिन शूट करते हो, ठीक है। यहाँ पर आपको तीस दिन पंद्रह दिन के अंदर भी लोग Bhojpuri film बना रहे हैं। हम लोगों ने तो लगभग तीस दिन शूट किया। तो ये मतलब मेन बात ये है कि उसका बजट डिपेंड करता है कि आपका रिकवरी कैसा है। तो Bhojpuri film में मेन बात ये है कि रिकवरी बहुत कम है और रिकवरी कम होने का कारण ये है कि लोग थिएटर में जाना कम कम कर दिए हैं। कोविड के पहले लोग बहुत अच्छे से जाते थे, लेकिन कोविड के बाद में बिल्कुल ही कम कर दिए हैं। लोगों को आदत पड़ गई है कि यूट्यूब पे देखने की फिल्म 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 में देखना है। लेकिन दर्शकों से मेरी यही गुजारिश है, हाथ जोड़कर गुजारिश है कि चाहे जो भी फिल्म आए ना, एक बार कम से कम एक बार आप जाके थिएटर में देखें, ताकि हम जैसे टेक्नीशियंस हैं, आर्टिस्ट लोग हैं, सभी को प्रोत्साहन मिले और हम एक नई चीज़ नए नए पैमाने पे लेकर आए लोगों के बीच में। और जहाँ तक एड फिल्म की रिकवरी की बात है, वो तो कंपनियाँ कमा ही लेती है। <laughs>
अच्छा सर, ये जानना चाहेंगे एक बार दर्शकों को वापस बता दीजिए कि shola shabnam पार्ट टू में कौन-कौन से कलाकार हैं और ये टीजर कब तक देखने को मिल जाएगी?
सबसे पहले मुख्य कलाकार जो है हमारे Manoj R Pandey, जो हमारे भैया भी है, और उसके बाद में अंजना सिंह है, ब्रजेश त्रिपाठी जी है, जसवंत कुमार है, चंद्रमुखी मौसम है, संग्राम सिंह पटेल है, और बालकृष्ण मुकुंद है, समीर है, और इसके अलावा भी काफ़ी सारे हैं, इरफान पिंडारी है, और भी बहुत सारे हैं, मैं नाम भी भूल जाऊँ, करिश्मा सक्सेना है, और एक दो नाम मैं भूल जा रहा हूँ। कुछ फीमेल आर्टिस्ट भी है और मेल आर्टिस्ट भी अच्छे बड़े कैरेक्टर है। हाँ, एक बहुत ही अच्छा कैरेक्टर, कॉमेडियन कैरेक्टर है, गजेंद्र शर्मा है। हाँ, गजेंद्र शर्मा का बहुत ही अच्छा कॉमेडियन कैरेक्टर है और बहुत ही पॉपुलर व्यक्ति है वो कॉमेडियन में, तो वो भी है।
तो दोस्तों आप तक आ रहा है shola shabnam पार्ट टू, बड़े-बड़े दिग्गज कलाकारों से सजा हुआ है, जल्द ही इसका टीजर आप तक आएगा। जी, बहुत बहुत शुक्रिया सर, बात करने।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।